स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel electronic study पर। आप सभी भावी शिक्षकों को नमस्कार, वेलकम आप सभी का। यहाँ पर आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आपकी Super TET की परीक्षा है मुख्यतः उसके लिए। बाकी आप CTET, आप किसी भी स्टेट टीईटी की परीक्षा की बात करते हो, यहाँ पे हमारा टॉपिक मोटिवेशन, वहाँ से जो भी आपके क्वेश्चंस हैं One Liner के फॉर्म में, यहाँ पर ये शुरुआत मैंने की है, तो आपको डेली ये Videos मिलेंगे। प्लेलिस्ट आपका Super TET One Liner या फिर आप Super TET शिक्षक भर्ती में जाओगे वो वहाँ पर ये सारे Videos देखने को मिल जाएंगे। शुरुआत करते हैं। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है कि मोटिवेशन शब्द का जो है ये किस भाषा का शब्द है, ये पूछा गया है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है ये है लैटिन भाषा का ये शब्द मोटिवेशन। कहीं ना कहीं आप प्रेरणा की बात करते हो, अभिप्रेरणा की बात करते हो, वो एक हिंदी मतलब निकल करके आता है। मोटिवेट करना, उत्प्रेरित करना, उद्दीपित करना, आप कुछ भी ब-, बोल सकते हो, या फिर आप ये भी कह सकते हो पुनर्बलित करना किसी भी छात्र को, किसी भी व्यक्ति को। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर मतलब भी बता दिया। अभिप्रेरणा को अंग्रेजी में मोटिवेशन अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया हुआ है। इसमें आगे लिखा हुआ है कि, आ, किसी कार्य को करने का बोध, इसको इन्होंने अभिप्रेरणा कह दिया। मतलब आप कोई भी काम कर रहे हो तो कोई ना कोई प्रेरणा, कोई ना कोई मोटिवेशन आपको उस काम को करने के लिए प्रेरित कर रही होती है। आप अभी अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आप मोटिवेटेड हो इस चीज़ से कि आपको एक भावी शिक्षक बनना है, एक राष्ट्र निर्माता बनना है, और इस वजह से आप यहाँ पर अवेलेबल हो, अपनी उपस्थिति आपने दर्ज कराई है और आप इस चीज़ को पढ़ रहे हो। वो भले ही आपका एक आंतरिक उत्प्रेरणा के रूप में हो, आपके अंदर खुद से निकल करके आया हो, या फिर आपके मम्मी पापा ने, आपके दोस्तों भाई बहन ने आपसे बोला हो कि आप ये चीज़ करिए। तो यहाँ पर कार्य करने का बोध है, अभिप्रेरणा क्यों है वो मैंने आपको समझा दिया। यहाँ पर आगे लिखा हुआ है कि अधिगम का सर्वश्रेष्ठ मार्ग अभिप्रेरणा है। ये बी एफ स्किनर महोदय का स्टेटमेंट था, तो ये ध्यान रखिएगा कि अधिगम का जो सबसे अच्छा मार्ग है, मतलब कहने का ये है कि अगर कोई आपको अभिप्रेरित करता है, कोई आपको मोटिवेट करता है, तो आप आसानी से चीज़ों की तरफ बढ़ेंगे, सीखेंगे, और यही सीखना अधिगम कहलाता है। तो ऐसा स्टेटमेंट जो है वो बुरहस्ट फ्रेडरिक स्किनर महोदय ने दिया है। मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक का नाम बोला है तो सिगमंड फ्रॉयड। जब आप मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत की बात करते हो तो ऐसे में सिगमंड फ्रॉयड महोदय का नाम आता है। बहुत ही स-, अ, जाना माना क्वेश्चन, कई बार पूछा गया है आपका। नेक्स्ट है इसमें शारीरिक क्रिया सिद्धांत के प्रतिपादक, या जो शरीर की क्रिया होती है इस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, तो वो थे मॉर्गन महोदय। आगे बढ़ते हैं इसमें नेक्स्ट हम One Liner क्वेश्चन की तरफ।
वुडवर्थ महोदय ने कहा कि अगर हम अपनी एबिलिटी और मोटिवेशन को अगर हम साथ में जोड़ देते हैं तो कोई एक निष्पत्ति होगी, यहाँ पर कुछ एक रिजल्ट निकल करके आएगा अपनी योग्यता और मोटिवेशन को। तो ये वुडवर्थ महोदय का है, One Liner के फॉर्म में यहाँ पर आप चीज़ों को समझ रहे हो। यही पूछा गया है कि टाइप्स ऑफ मोटिवेशन कितने प्रकार होते हैं। तो आप एक पॉजिटिव मोटिवेशन की बात करते हो और आप एक नेगेटिव मोटिवेशन की बात करते हो। एक सकारात्मक होता है और एक नकारात्मक अभिप्रेरणा देखने को मिलती है। इन सभी के बारे में हम धीरे-धीरे बात करेंगे। मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? आप मूल प्रवृत्तियों की बात करते हो, यहाँ पर इसके सिद्धांत के प्रतिपादक हैं मैकडूगल। जी हाँ, और ऐसे में इन्होंने चौदह प्रकार की मूल प्रवृत्तियाँ बताई हैं। आपको यहाँ पर लगभग दो मिनट रुकना होगा और हम आपको समझा देते हैं कि एग्जैक्टली मूल प्रवृत्ति है क्या। अब की बार भी दिसंबर CTET की जब आप बात करते हो 2020 में, तो मूल प्रवृत्ति से सवाल आपके पूछे गए थे। आप कहते ये हो कि मनुष्य या बच्चा जब जन्म लेता है तो उसके बाद से होता ये है, वातावरण में आएगा वो, कहीं ना कहीं आसपास की चीज़ों से वो प्रभावित होगा और अकॉर्डिंगली वो बिहेव करने लगता है, मतलब उसी के हिसाब से उसका व्यवहार परिवर्तन होने लगता है। इसी समय आप देखते हो कि कुछ ऐसे भी व्यवहार होते हैं जो बच्चे के जन्मजात होते हैं। एक तो ये होता है भाई कि आप घर में बहुत ही खुश मूड में थे, अच्छे से थे, बाहर निकले और कुछ ऐसा माहौल मिल गया कि आपका जो मूड है वो ख़राब हो गया। तो एक तो वो चीज़ जो आपके अंदर पहले से थी और एक वो चीज़ जिसने आपको बाहर प्रभावित किया, यही है वंशानुक्रम वातावरण जो आप पढ़ते हो, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। तो ऐसे में जो उसका व्यवहार है, पहले वाला व्यवहार जो जन्मजात या स्वाभाविक शक्तियों के कारण था, वो भी क्या होता है, अलग-अलग व्यक्ति का अलग-अलग प्रकार से होता है। तो ये जो आप जिन जन, जिन जन्मजात शक्तियों की बात करते हो या वो गुण, वो विशेषताएं जो व्यक्ति पैदा होता है, पैदा होने के साथ में लेकर के आता है, ना कि वातावरण से प्रभावित होकर के, वही मूल प्रवृत्ति, वही मूल प्रवृत्तियां कहलाती हैं। उम्मीद करते हैं कि मूल प्रवृत्ति एग्जैक्टली क्या होती है ये आपने बहुत अच्छे से समझा होगा। यहाँ पर मूल प्रवृत्तियों की जब आप बात करते हो तो मैकडूगल, कई लोग थे, इसके अलावा ड्राइवर महोदय थे, मैं नाम लिखे दे रहा हूँ यहाँ पे, ड्राइवर भी थे, मैकडूगल की बात कर लो, ये भी उसमें शामिल थे। थॉर्नडाइक ने भी इसके बारे में बताया हुआ है, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने। यहाँ पर मैकडूगल ने चौदह मूल प्रवृत्तियाँ बताई हैं। उसमें जैसे भागना है यानी पलायन करना, एक यू युतसा होता है, युद्ध की प्रवृत्ति जिसको आप बोलते हो, ठीक है। एक आपका होता है, अम, अप्रियता, कोई प्रिय चीज ना लगना, एक पुत्र कामना की बात होती है, शरणागति है, जिज्ञासा है, काम है, संग्रह या संचय की बात है, रचना, हास्य, आत्मस्थापना, ये सारी चीज़ें क्या है उन्हीं चौदह मूल प्रवृत्तियों में देखने को मिलती हैं जो कि मैकडूगल महोदय के द्वारा बताई गई हैं। उम्मीद करते हैं कि आज यहाँ से आपने मैकडूगल का ये जो मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत है और ये चीज़ें हैं, ये क्या है, मूल प्रवृत्ति क्या है, वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं इसमें। यहाँ पर लिखा है कि मनुष्य का प्रत्येक व्यवहार उसकी मूल प्रवृत्तियों से संचालित होता है। मैकडूगल का कहना था कि आप बाहरी शक्तियों की बात मत करिए, वातावरण से कोई प्रभावित नहीं होता है। जैसे कहते हैं ना कि कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो विपरीत परिस्थितियों में, मतलब स्कूल का, उनकी क्लास का वातावरण सही नहीं रहता है, फिर भी वो पहले से घर में इतने अच्छे से संस्कार उनको दिया जाता है, या कहते हैं कि मम्मी पापा इतने अच्छे से संस्कार देते हैं, पैदा होते ही वो चीज़ें उनमें बनी रहती हैं और वो किसी और चीज़ से प्रभावित नहीं होते हैं। तो यही मानना है मैकडूगल महोदय का। फ्रायड ने मूल प्रवृत्तियों को जीवन मूल प्रवृत्ति और मृत्यु मूल प्रवृत्ति दो तरीके से डिफाइन किया है, डिवाइड किया है। नकारात्मक अभिप्रेरणा को बाह्य अभिप्रेरणा भी कहते हैं, ये भी इसमें लिखा हुआ है One Liner में, आप ये भी समझ पा रहे होंगे। नकारात्मक प्रेरणा में बालक कार्य करता है तो बाह्य दबाव के कारण करता है। आपसे अगर कोई पूछता है कि नेगेटिव मोटिवेशन को लेकर के, तो कहीं ना कहीं वो बाहरी दबाव के कारण चीज़ें बच्चे पर देखने को मिलती हैं। आगे इसमें सकारात्मक प्रेरणा, एक और सवाल यहाँ पे, सकारात्मक प्रेरणा में बालक अपनी इच्छा से कार्य करता है और कार्य करने में प्राप्त करता है, क्या प्राप्त करता है? सुख और संतोष। आप समझ रहे हो, मतलब कहीं ना कहीं वो सेटिस्फाई होता है उस चीज़ से, ठीक है, सेटिस्फैक्शन उसे मिलता है। ये चीज़ आपका पॉजिटिव मोटिवेशन को लेकर के कहा गया है। और जो सकारात्मक अभिप्रेरणा है उसे आप आंतरिक प्रेरणा बोलते हो। ये दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। सकारात्मक इंट्रिंसिक मोटिवेशन यानी आंतरिक प्रेरणा, पॉजिटिव मोटिवेशन। वहीं जब आप नकारात्मक मोटिवेशन यानी नेगेटिव मोटिवेशन की बात करते हो, वो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन यानी कि बाह्य प्रेरणा से रिलेट करता है। अभिप्रेरणा के उत्पन्न कारकों को हम अभिप्रेरक कहते हैं। मतलब कहने का ये है कि जो हमें अभिप्रेरणा के लिए प्रेरित करते हैं अभिप्रेरक कहलाते हैं। और वो भी दो प्रकार से दो वर्गों में इन्हें बांटा गया है। एक तो आपके आंतरिक प्रेरक होते हैं और एक आपका बाह्य प्रेरक होता है। एक अपने आप से आप कहते हो कि you have to qualify CTET, Super TET, UP TET and other state TET examinations, and एक वो होता है जो बाहर से कोई बोले कि नहीं नहीं बेटा you can do it, आपके दोस्त बोलते हैं और मैं बोलता हूँ कि आप जितने लोग पढ़ रहे हो सारे के सारे क्वालिफाई करोगे, बस अपना उद्देश्य पूरी तरीके से अपने दिमाग में बैठा के रखना है और चीज़ों को पढ़ते चलना है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ से निकल के आती हैं। ये मेरा जो मैं कर रहा हूँ, ये मैं एक बाह्य अभिप्रेरक के तरीके से काम कर रहा हूँ फॉर ऑल ऑफ यू, आप सभी के लिए। आंतरिक अभिप्रेरक के से तात्पर्य क्या है? इसमें भूख है, प्यास है, आत्मरक्षा की बात है। आपको अगर भूख लगती है तो वो आपको उत्प्रेरित करेगा कि आपको खाना खाना है। आप समझ रहे हो कि नहीं?
आपको रक्षा करनी है, किसी तरीके से आपको लगता है कि हाँ ठीक है इस चीज़ से हमें खतरा है, तो वो आंतरिक अपने आप से एक प्रेरणा निकलेगी कि हाँ भाई ठीक है, आपको इससे सर्वाइव अपने आप को करना है। जैविक अभिप्रेरकों की बात, ये जैविक अभिप्रेरक आपके आंतरिक अभिप्रेरक ही कहलाते हैं। वहीं जो जन्मजात होते हैं, भूख है, प्यास है, निद्रा है, ये अभिप्रेरक ऐसे होते हैं जो जन्मजात होते हैं, कहीं और से नहीं आते, कोई और नहीं कहता। मतलब ये है प्यास लगेगी तो पानी आपको पीना ही पीना है, आप समझ रहे हो। बाह्य अभिप्रेरकों का मतलब यहाँ पर देखिए, अभी जैसे मैंने बताया कि मनुष्य के सामाजिक और पर्यावरणीय अभिप्रेरक मैं हूँ, मैं एक समाज में हूँ और मैं आपको अभिप्रेरित कर रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बाह्य अभिप्रेरक के अंतर्गत कौन-कौन आता है? इसमें देखिए आत्मसम्मान दिया हुआ है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, सोशल स्टेटस की जब आप बात करते हो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। अभिप्रेरणा के सिद्धांतों में छह प्रकार के अभिप्रेरणा के सिद्धांत भी बताए गए हैं, इन्हें भी आप अच्छी तरीके से ध्यान रखिएगा। प्रोत्साहन एवं अंतर्नोद का सिद्धांत, कोई आपको प्रोत्साहित कर रहा है किसी चीज़ के लिए। अंतर्नोद की बात, ये भी आपका प्रिंसिपल्स ऑफ मोटिवेशन अभिप्रेरणा के सिद्धांत के तहत ही आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शरीर की क्रिया और मार्गदर्शन का सिद्धांत, जो भी मैंने छह बोला वो भी आपका अभिप्रेरणा के सिद्धांत में होता है। मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत, अब देखिए इसमें लिखा हुआ है कि आपसे अगर कोई पूछता है कि ये मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत होता क्या है, इसने यहाँ पर बताया हुआ है कि मनुष्य का प्रत्येक व्यवहार उसकी मूल प्रवृत्तियों द्वारा संचालित होता है। और ये मैकडूगल ने कहा था कि आप अगर बिहेव कर रहे हो कैसे भी, आप सुबह उठे जैसे भी आपका बिहेवियर है वो आपकी मूल प्रवृत्ति के कारण है, मतलब जन्मजात है। एक सवाल आप लोगों के लिए अभी लास्ट में मैं पूछूंगा, आप लोग उसको, आ, उसका आंसर जो है वो कमेंट में आप ज़रूर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। मूल प्रवृत्तियां सभी मनुष्यों में होती हैं और ये कहते हैं कि एक समान होती हैं। अच्छा, ये जो चीज़ें मानी गई हैं मूल प्रवृत्तियों को लेकर के, ये मैकडूगल और इन महोदयों ने बताया है, तभी एक समान लिखा हुआ है। बाकी आपको पता है कि बिहेवियर सबका एक जैसा नहीं होता। कुछ मूल प्रवृत्तियों के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। आप भय, क्रोध, घृणा, वात्सल्य, कामुकता की बात है, भूख की बात है, आमोद प्रमोद, स्वामित्व, कृतिभाव, ये सारी चीज़ें आपकी इसमें देखने को मिल जाएंगी। जनन ग्रंथियों का जो संबंध होता है वो यौन प्रेरणा से होता है, ये चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। कार्य आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया प्रेरणा है। आपने काम शुरू किया, प्रेरणा वहीं पर ख़त्म नहीं हो जाती, कम्युनिकेशन वहीं ख़त्म नहीं हो जाता कि आपने सेंडर, आपने रिसीवर को मैसेज भेज दिया, जब तक वो प्रतिपुष्टि नहीं करेगा, फीडबैक नहीं देगा, वहाँ पर कम्युनिकेशन यानी कि संप्रेषण आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो प्रेरणा इतना ही नहीं है कि मैंने आपको प्रेरित किया कि आपको CTET क्वालिफाई करना है, Super TET एक ही बार में निकालना है। आप मोटिवेट हो गए, आप काम में लग गए और आप काम में लगे रहे एक महीना, दो महीना और आपने काम को बंद कर दिया। यहाँ पर कार्य को जारी रखना और उसे अंजाम देना, जब तक आप अंजाम नहीं देंगे, फाइनलाइज नहीं कर देंगे, हाँ जी, डिजी लॉकर में आपकी मार्कशीट नहीं आ जाएगी जब तक रिजल्ट नहीं आ जाएगा तब तक वो अभिप्रेरणा या प्रेरणा में काउंट नहीं होगा। ऐसे में आगे बढ़ते हैं। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? तो वो है मार्गांतरीकरण। मतलब ये है कि अगर आप मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन की बात करते हो, जो आपका मार्ग अभी तक रहा है, जो आपका बिहेवियर रहा है, चेंज दैट पर्टिकुलर बिहेवियर, उसे आप चेंज करिए, मार्ग में परिवर्तन लाइए, अंतरीकरण लाइए, मार्ग को थोड़ा चेंज करिए, चीज़ों को बदलने की कोशिश करिए, कहीं ना कहीं आप में भी चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। अच्छा, यहाँ पर सवाल आपसे ये है, सवाल एक क्वेश्चन आपसे ये है, बिल्कुल जैसे आपका शिक्षा शास्त्र के सवाल होते हैं। कहा यह गया, आप यहाँ पर जो देख रहे हो कि प्रत्येक व्यवहार उसकी मूल प्रवृत्तियों द्वारा संचालित होता है। और मूल प्रवृत्तियाँ मैंने क्या बोला कि जन्मजात शक्तियाँ होती हैं जो प्राणी मात्र के व्यवहार को संचालित करती हैं, परिचालित करती हैं। और ये मैकडूगल महोदय ने बताया था। तो आप इस स्टेटमेंट को किस हद तक मानते हो? क्या आपको लगता है कि केवल जन्मजात चीज़ें ही हैं जो हमारे व्यवहार को प्रभावित करती हैं, या कुछ बाह्य वातावरण का भी योगदान है? अपने अपने पॉइंट ज़रूर रखिएगा, यस नो में नहीं, थोड़ा सा कुछ एक्सप्लेन करके कमेंट में लिखिएगा जिससे कि लगे कि आप अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे हो। इंतज़ार रहेगा आप लोगों के कमेंट्स का, और सब्सक्राइब आप चैनल को ज़रूर कर लें जो अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है इस चैनल को, Electronic Study यूट्यूब चैनल को। डिस्क्रिप्शन में Electronic Study जो टेलीग्राम चैनल है, फेसबुक पेज है, उसके भी आपके लिंक्स दिए हुए हैं, उसे भी आप ज्वाइन ज़रूर कर लें। हम आपसे मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही एक और टॉपिक को लेकर के। Thanks for watching.